नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा हाजिर हूं आप सभी के सामने आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं शनि के राशि परिवर्तन के बारे में। जी हां दोस्तों, शनि का राशि परिवर्तन किस प्रकार से होगा, कौन सी राशि पर कितना प्रभाव पड़ेगा, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। आपकी राशि के लिए शनि किस प्रकार से अच्छा और खराब फल दे सकते हैं, ये मैं आपको इस वीडियो में आगे डिटेल में बताऊंगा। सबसे पहले आइए जानते हैं थोड़ा सा शनि के राशि परिवर्तन को कि क्या फल मिल सकते हैं, किस प्रकार से ये राशि परिवर्तन हो रहा है और किन किन राशियों के लिए विशेष लाभ दे सकता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिएगा कि शनि का जो राशि परिवर्तन है, शनि अपनी स्वराशि जो कि मकर राशि है, 24 जनवरी 2020 को शनि अपनी स्वराशि मकर राशि में यहाँ पर प्रवेश कर रहे हैं। कंप्यूटराइज्ड पंचांग के हिसाब से 24 जनवरी को आ रहे हैं तथा पारंपरिक पंचांग के हिसाब से ये 17 फरवरी 2020 को आ रहे हैं। इसी वर्ष 11 मई 2020 से लेके और 29 सितंबर 2020 तक शनि जो है वो मकर राशि में वक्री अवस्था में गोचर करेंगे। उसके बाद इसी वर्ष जो है शनि 27 दिसंबर 2020 को अस्त भी हो जाएंगे। तो एक ही साल के अंदर शनि ने राशि परिवर्तन भी कर दिया है, शनि वक्री भी हो गए हैं और शनि यहाँ पर अस्त भी हो जाएंगे, जिसके कारण से उनके जो कुछ खराब प्रभाव हैं या कुछ बुरे फल अगर हैं या कुछ अच्छे फल भी हैं तो अस्त होने के कारण वो कम हो जाएंगे। धनु और मकर राशि में आ, पहले से ही आ, जो है शनि की साढ़ेसाती का प्रभाव चल रहा था। अब यहाँ पर कुंभ राशि में शनि की साढ़ेसाती का प्रभाव चलना स्टार्ट हो जाएगा। फर्स्ट चरण जो है साढ़ेसाती का ये कुंभ राशि में स्टार्ट हो जाएगा। शनि मकर और कुंभ दोनों राशियों के स्वामी हैं और शनि की जो दोनों राशियां हैं राशियां हैं दोनों में से एक राशि में शनि का गोचर रहेगा, दूसरी राशि जो कि कुंभ राशि है उसमें साढ़ेसाती का प्रभाव रहेगा। इसी के साथ मिथुन और तुला राशि में शनि की ढैया प्रारंभ हो जाएगी और वृषभ और कन्या राशि के लोगों को शनि की ढैया से मुक्ति मिल जाएगी तथा वृश्चिक राशि वाले भी जो हैं वो कहीं ना कहीं मुक्त हो जाएंगे। तो यहाँ पर शनि जो है कुछ राशियों के लिए अच्छा और कुछ राशियों के लिए खराब फल देने वाला है और कहीं ना कहीं शनि बहुत ज़्यादा खराब ग्रह नहीं है। बहुत लोग शनि को बहुत खराब ग्रह मानते हैं, पर शनि खराब ग्रह नहीं है। शनि बस कर्म फलदाता है, आपके कर्मों के हिसाब से आपको फल देता है। तो जितने अच्छे आपके कर्म रहेंगे या जितना अच्छा आपका काम रहेगा उतना ही अच्छा आपको उसका रिजल्ट भी जरूर और अवश्य मिलेगा। तो शनि का जो ये राशि परिवर्तन है ये आपकी राशि पर किस प्रकार से प्रभाव डालता है, आइए इसके बारे में जानते हैं। तो मेष राशि वाले जातक जो ये वीडियो देख रहे हैं उनके लिए मैं बता देता हूं शनि के राशि परिवर्तन का क्या प्रभाव रहेगा उनके जीवन पर। मेष राशि वाले जातकों के लिए शनि के राशि परिवर्तन का जो प्रभाव है वो कहीं ना कहीं एक अच्छे लेवल पर जाने वाला है। शनि यहाँ पर मेष राशि के लिए दसवें घर में और दसवें घर में प्रवेश करेंगे, दसवें दसवें घर में गोचर करेंगे। दसवां घर शनि का अपना घर है, मकर राशि है और शनि अपने ही घर में आ रहे हैं, तो डेफिनेटली यहाँ पर फायदा आपको जरूर मिलेगा।
दसवां घर जो होता है वो कर्म का घर होता है, कर्म फल देने वाला होता है, काम का घर होता है, आपके बिजनेस का, आपकी अर्निंग का हाउस होता है। आप किस तरह से कितना काम कर सकते हैं, कितना कर्म कर सकते हैं, ये हम आपके चार्ट में दसवें घर से देखते हैं। अब शनि भी यहाँ पर आप देखिएगा कर्म फलदाता है, कर्म के स्वामी है शनि। अब शनि कर्म के स्वामी हैं और कर्म के ही घर में आ रहे हैं, अपने ही घर में आ रहे हैं, तो डेफिनेटली यहां पर चीजें तो अच्छी करेंगे पर मेहनत यहां पर आपकी जरूर बढ़ा देंगे, संघर्ष जो है वो आपका यहां पर बढ़ा देंगे। आप अगर अब तक आराम से सारे काम कर रहे थे तो वो आराम अब आपको यहां पर नहीं मिलेगा। एक मेहनत, एक परिश्रम यहां पर अब आपका बढ़ जाएगा। हर चीज के पीछे आपकी जो लगन है वो थोड़ी सी आपको यहां पर बढ़ानी होगी, जिससे कि आपके डेली रूटीन में जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो वो ना आए, और आप जितना कॉन्फिडेंटली आगे बढ़ेंगे उतना ही शनि का सपोर्ट आपको मिलेगा और उतना ही अच्छे रिजल्ट्स आपको यहां पर जरूर मिलेंगे। अगर आप नए काम की सोच रहे हैं तो फिर आप तुरंत उसे सोचें और तुरंत प्लानिंग करें और तुरंत एग्जीक्यूट करें। ज़्यादा टाइम का इसमें वेस्ट ना करें, क्योंकि यहाँ पर शनि वक्री हो जाएंगे तो रुकावटें यहाँ पर आपकी बढ़ सकती है। तो शनि के जो वक्री होने से पहले अगर आप अपने काम को शुरू कर देते हैं तो वहां पर आपके काम को एक स्पीड मिल जाती है, और जैसे ही शनि वक्री होते हैं तो वो नेगेटिव इफेक्ट जो है या वो स्लो इफेक्ट जो है वो आपको नहीं मिलेगा। तो 11 मई से पहले पहले अगर आप कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं, कोई प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं, कोई व्हीकल लेना चाहते हैं, तो वो यहाँ पर आप ले सकते हैं। उसके बाद अगर आप लाइक अगर आप उसके बाद करते हैं या कोई किसी प्रॉफिट की आशा करते हैं उसके बाद, तो वहां पर आपको डेफिनेटली थोड़ी सी दिक्कत यहां पर हो सकती है। क्योंकि शनि यहाँ पर आपके दसवें घर पर आ रहे हैं तो सेहत के हिसाब से अगर देखा जाए तो थोड़ा सा आपकी हेल्थ जो है वो अप्स एंड डाउन्स रहेगी, बहुत ज़्यादा खराब नहीं रहेगी, पर कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत परेशानी यहाँ पर आपको शनि ज़रूर देंगे। खासकर आपकी स्किन संबंधी जो इश्यूज हैं उसमें आपको थोड़ा सा बच के रहना चाहिए, स्किन इन्फेक्शन से आपको ज़्यादातर बच के रहना चाहिए। बिल्कुल भी लापरवाही ना करें अगर आप बीमार हो रहे हैं तो, क्योंकि धीरे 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 कहीं बहुत बड़ी बात ना बन जाए, इसका आपको विशेषकर यहां पर ध्यान रखना है। शनि के पराक्रम भाव में गोचर करने के कारण आपके अंदर आनंद की महसूस एक अनुभूति जो रहेगी वो बिल्कुल अच्छी होगी, उत्साह में कोई कमी नहीं रहेगी, आप बिल्कुल परिश्रमी और जैसे मैंने कहा कॉन्फिडेंस लेवल आपका बढ़ जाएगा, एनर्जी आपकी बढ़ जाएगी, तो कहीं ना कहीं एक काम करने का जो एक उत्साह होता है मन में वो आपका डेफिनेटली यहाँ पर बढ़ जाएगा। साथ ही साथ एक जो हिचक, जो कॉन्फिडेंस लेवल लो है आपका, डर है जो आपका, वो यहाँ पर आपसे निकल जाएगा और उसमें आप अच्छे से यहाँ पर सहयोग करेंगे। पूरे साल में अगर आप कहीं पर भी यात्रा पर जाना चाहते हैं, ट्रैवलिंग पर जाना चाहते हैं, तो डेफिनेटली आप यहाँ पर जा सकते हैं, इसमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा सहयोग मिलेगा। थोड़ा पैसा आपका ज़रूर खर्च होगा यहाँ पर, पारिवारिक चीज़ों में आपका पैसा खर्च हो सकता है और घूमने फिरने पे आपका पैसा खर्च हो सकता है, पर कहीं ना कहीं चीज़ें जो हैं यहाँ पर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहेंगी, काफ़ी ज़्यादा उपयोगी रहेगी। माता पिता के साथ, आपके फैमिली के साथ, बड़ों के साथ स्पेशली जो है थोड़ा सा आपको अंडरस्टैंडिंग बनाने में जो है थोड़ी सी यहाँ पर दिक्कत आएगी, बट यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा अच्छे से चलेंगे तो वहाँ पर भी आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छे से बन जाएगी। तो करियर आपका बहुत अच्छा है, आप कर्म अगर आपके अच्छे होंगे तो रिजल्ट आपको डेफिनेटली अच्छा मिलेगा। स्वास्थ्य आपका ओके है, थोड़ा सा आपको यहाँ पर ध्यान देना है। पारिवारिक माहौल आपका बहुत अच्छा और बहुत खुशनुमा रहेगा। आप जितना अच्छा पारिवारिक माहौल को करेंगे उतने ही अच्छे रिजल्ट आपको इसमें यहाँ पर मिलेंगे। साथ ही साथ अगर आप अध्यात्म की तरफ जाना चाहते हैं, धार्मिक यात्राएं करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी यहाँ पर साल के मध्य में काफ़ी अच्छा समय है, जहाँ पर आप तीर्थ यात्रा पर जा सकते हैं या कहीं ना कहीं आप फैमिली को लेके बाहर घूमने जा सकते हैं, उसके लिए भी ये बहुत अच्छा समय है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो शनि की जो ये राशि परिवर्तन है ये मेष राशि वालों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा और काफ़ी ज़्यादा सफल रहेगा, काफ़ी ज़्यादा खुशनुमा यहाँ पर रहेगा। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं जो राशि परिवर्तन के बारे में मैंने आपको आपकी राशि के बारे में बताया है ये आपको अच्छा लगा होगा और साथ ही साथ आपको अवश्य जो जानकारी मैंने दी है वो आपके लिए काफ़ी फायदेमंद रही होगी। प्लीज़ दोस्तों, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच पाए और मैं जब भी नया वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास ज़रूर आ जाए। तो जितना ज़्यादा आप वीडियो को शेयर करके लोगों तक पहुंचा सकते हैं प्लीज़ पहुंचाने की कृपा करें। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको आपके बारे में और भी कुछ जानना है या आपकी पर्टिकुलर राशि या आपके जीवन पर शनि के राशि परिवर्तन का क्या प्रभाव रहेगा ये अगर आप जानना चाहते हैं, या आपके जीवन में और भी कोई समस्याएं चल रही है, कोई परेशानी चल रही है जिसका सॉल्यूशन आपको नहीं मिल पा रहा है और आप मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं, तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, मुझे फेसबुक पे मैसेज कर सकते हैं, मुझे यूट्यूब पे मैसेज कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी हर संभव मदद हर तरह से यहाँ पर कर सकूँ। धन्यवाद।